जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ 9 अप्रैल नवरात्रि में माता काली के ये 5 मंत्र पहले सिद्ध करना। अगर माता की शक्ति और सिद्धि प्राप्त करना चाहते हो इसी नवरात्रों में, तो ये मंत्र आप नवरात्रों में सिद्ध कर सकते हो। कैसे करना है सिद्ध, सब कुछ मैं बताऊंगी, मंत्र भी बताऊंगी और ये मंत्र किस कार्य पे है, मतलब ये मंत्र सिद्ध करने के बाद आप लोगों को क्या कार्य करेंगे, सब कुछ मैं आपको वीडियो के माध्यम से ही बताऊंगी। लेकिन बताने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो भी न्यू वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचेगी। जहाँ आपके पास पहुँचेगी तो आपको सब कुछ यहाँ पर सीखने को मिलेगा, हर चीज़ का ज्ञान मिलेगा देवी देवता से रिलेटेड। तो जी आप सभी भक्तों को पता है 9 अप्रैल से नवरात्रे शुरू होने जा रहे हैं, वो भी चैत के नवरात्रे और वो भी है माता काली के नवरात्रे। माता काली के नवरात्रों में अगर आप किसी भी देवी या देव के मंत्र को सिद्ध करना चाहते हो तो आपको कुछ नहीं करना है। मैं आप लोगों को एक तरीका बताने जा रही हूँ जिस तरीके से आप अपने किसी भी देवी देव के मंत्र को मात्र 10 मिनट में ही सिद्ध कर सकते हो। जी हाँ भक्तों, मैं आपको माता काली के 5 कुछ मंत्र बताऊंगी जो आप लोगों को इसी नवरात्रे में सिद्ध करने हैं। यदि आप इन मंत्रों को इसी नवरात्रों में सिद्ध करते हैं तो आप लोगों को माता की सिद्धि भी प्राप्त होगी और उसके साथ माता काली की शक्तियाँ भी प्राप्त होगी, यानी कि योगिनी शक्तियाँ। तो चलिए मैं आप लोगों को सबसे पहले मंत्र बोल के सुना देती हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आपको नवरात्रे में ये मंत्र सिद्ध करने हैं। तो जी पहला मंत्र है ओम काली महाकाली काली के परमेश्वरी सर्व आनंद करे देवी नारायणी नमोस्तुते। ठीक है, सबसे बेस्ट और पहला मंत्र मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको बताती हूँ दूसरा मंत्र माता काली का। ओम नमो नमो महाकाली, दोनों हाथ बजावे ताली, जा बैठी पीपल की डाली, तेरा बचन न जाए खाली, दुहाई तुझे गुरु गोरखनाथ की, दुहाई तुझे गुरु मचंद्रनाथ की, दुहाई तुझे ईश्वर गोरा पार्वती की। ठीक है, ये सिंपल सा मंत्र जो मैंने आपको बताया, ये मंत्र भी आपको सिद्ध करना है। अब तीसरा मंत्र बता रही हूँ, इसे भी आप ध्यान से सुन लें। ओम काली भद्र काली महाकाली, इंद्र की बेटी ब्रह्मा की साली, पीती भर भर रक्त की प्याली, तेरा बचन न जाए खाली, दुहाई तुझे ईश्वर गोरा पार्वती की दुहाई तुझे ढाके बंगाल की। ये वेरी सिंपल मंत्र है और ये तीसरा मंत्र जो मैंने आपको बता दिया। चौथा मंत्र बता रही हूँ, इसे भी ध्यान से सुन लो। ओम क्रीम क्रीम दक्षिणेश्वर काली के क्रीन क्रीन नमः। ठीक है, ये बड़ा प्यारा मंत्र है और इतना आसान और इतना छोटा सा मंत्र है। इस मंत्र के ज़रिए से आप माता की शक्ति और सिद्धि को दोनों को ही प्राप्त कर सकते हैं। अब जो मैं आपको लास्ट मंत्र बताने जा रही हूँ वो चौथा मंत्र है, उसे भी ध्यान से सुन लें। ओम क्रीन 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 हूँ हूँ फट स्वाहा। ठीक है, ये माता का ऐसा मंत्र है जो मैंने अभी बताया है। इससे माता शमशान काली की शक्ति साथ चलती है और माता की सिद्धि भी प्राप्त होती है। ये जो मैंने आपको पांचवा मंत्र बताया है। तो जी मैंने आप लोगों को ये पांच मंत्र बता दिए हैं। अब मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से आपको इन्हें नवरात्रों में सिद्ध करना है। तो जी आप लोगों को करना क्या है, जैसे देख लीजिए अपने नवरात्रि की जब आप सुबह पूजा पाठ करेंगे माता जी की, पूजा पाठ करने के बाद आपको क्या करना है, अपने घर में एक खुली जगह पे बैठना है, जैसे कि ऊपर से आसमान दिखता होना चाहिए। वहाँ पे आपको अपना आसन बिछाना है, साफ़ सुथरा कपड़ा बिछा के उस पर बैठ जाएं, साथ में दो अगरबत्ती जला के अपने पास लगा लें। ठीक है, एक लोटे में, छोटे लोटे में पानी भरें, उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल दें। अब आपको अगरबत्ती के साथ लोटा रख देना है। उसके बाद आपको करना क्या है, जो मैंने मंत्र बताए हैं आपको पांच, इन मंत्रों को आप लोगों को बोलना है कम से कम इक्कीस इक्कीस बार। ठीक है, और ये जो पांच मंत्र बताए हैं ये सारे सभी काम करते हैं, ऐसा कोई काम नहीं कि इन मंत्रों से ना होता हो। तो ये जो मंत्र हैं सारे काम करते हैं। आपको इनमें से जो भी मंत्र सही लग रहे हैं, जो आसान लग रहे हैं, आप उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप पांचों का ही इस्तेमाल करेंगे। आपको एक पसंद आ रहा है, एक सही लग रहा है तो आप उसे करें, दो सही लग रहे हैं, आसान लग रहे हैं तो आप उसे करें। ठीक है, और अगर पांचों ही करना चाहते हैं तो आप उसे भी कर सकते हैं। तो ये आप लोगों के लिए एक बड़ा अच्छा मौका आया है। आपका मंत्र दस मिनट में सिद्ध हो जाएगा। सिर्फ आपको अपनी जुबान से मंत्र को बोलना है, अगरबत्ती जला के, समझ लो जैसे आप बोलते जाओगे बोलते जाओगे आपका मंत्र सिद्ध होता जाएगा। उसके दूसरे दिन से आप इन मंत्रों से कैसे भी जैसे मर्जी काम मिनटों में खुद करा सकते हैं। तो चलिए भक्तों, मैंने तो आपको अच्छे से समझा दिया है, आपकी समझ में आ गया होगा। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माँ काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें। खुश रहे आप और आपका परिवार।